आज हम शाम की चाय के साथ बना रहे हैं कुछ यूनिक सा और क्रिस्पी पटैटो लाली पॉप बॉल्स जो बहुत ही यम्मी होता है चलिए अब हम बनाते हैं हम लेंगे उबली हुई यालू इसे अच्छे से मैश कर लेंगे बिल्कुल बारिक बारिक सा फिर हम डालेंगे इसमें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा गरम मसाला एक पिंच एक चमश लाल मिर्च पाउडर एक चमश कसूरी मेथी और इसके साथ ही हम डालेंगे कॉनफला पाउडर दो चमश अब इसको हम अच्छे से पूरा मिक्स कर लेंगे यह हमारा अच्छे से मिक्स हो गया हम हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसकी छोटी छोटी सी बाल्स बनाएंगे इस तरह हमारी बॉल्स रेडी हो गई और टूट पिन लेंगे उसमें हम इसको ऐसे डाल देंगे ताकि हमारा लाली पॉप की जैसा तैयार हो जाए एक पिन में हम दो तीन बॉल्स डाल सकते हैं जितनी बड़ी आपकी टूट पिन हो हमने इसे ऐसे डालके इसी तरह हम सारे बॉल्स तयार कर लेंगे ये हो गई हमारी सारी बॉल्स तयार अब चलते हैं हम फ्राय करते हैं हमारा तेल हो गया है बिल्कुल हीट अब हम इसमें अपने एक एक पिन डालेंगे बॉल्स को अच्छे से फ्राइ करेंगे इसे बिल्कुल गॉल्डन ब्राउन होने तक बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि ये चिपके ना ये हो गया तयार हमारा लाली पॉप बॉल्स अब हम इसे निकाल लेंगे चलते हैं इसको हम डेकोरेट करते हैं मैंने लिया है दो कप अच्छे से आपके पास जो भी हो आप ले लीजे इसमें मैंने दो तीन स्वाल्स ऐसे डाल दिया है फिर हम इसके उपर रखेंगे अपने लाली पॉप्स पटेटो लाली पॉप्स ये हमारा तयार हो गया वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सुस्क्राइब जरूर करें मुझे कमेंट में आप एक बर बना के जरूर बताएए आपको कैसा लगा इसके उपर मैं डाल रही हूँ सॉस आपको जो पसंद हो हरी चटनी